अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, It's Khawar Khan पर खुश आमदीद। mujay qabool nahi drama अगले किस्त का प्रोमो नशर कर दिया गया है, जिसमें आप लोग देखेंगे कि सलमान को मायरा बिल्कुल भी पसंद नहीं, लेकिन अपने वालिद की ज़िद की वजह से वो उस रिश्ते के लिए राज़ी तो हो जाता है, लेकिन उसने मायरा की ज़िंदगी अजीरन कर रखी है और लोगों के सामने तो बहुत अच्छा बन रहा होता है, लेकिन पीछे से मायरा को अजाब में मुब्तला कर रखा है। तो नाजरीन, आगे आप लोग देखेंगे कि सलमान की नज़र हर वक्त मायरा पर पड़ी रहती है और वो अभी फ़ोन पर अपने घर वालों से बात कर रही है तो सलमान आकर गुस्से में उससे पूछता है कि आप किससे बातें कर रहे हो, जिस पर मायरा उसे कहती है कि मुझे आपको हर सवाल का जवाब देने का पाबंद नहीं हूँ। जिस पर सलमान गुस्से से उसे मोबाइल उसका छीन कर उसे बोलता है कि मैं आपका शोहर हूँ और मुझे पूरा हक है आपसे सवाल करने का कि आप किससे बात कर रहे हो और किससे नहीं, और आपका जवाब देना मुझे लाजिम है। जबकि इतने में मिशाल वहां पर आकर उन्हें बातें करते हुए देख लेती है तो सलमान उसके सामने एक्टिंग करते हुए मोबाइल नीचे फेंकता है और कहता है कि मैं आपको कितनी देर से बोल रहा हूं कि तैयार हो जाएं और आप यहाँ पर खड़ी हुई हो। मायरा ये सब कुछ देखकर काफ़ी परेशान दिखाई दे रही है। जबकि इधर मायरा और सलमान तैयार होकर घर से बाहर जा रहे होते हैं कि घर की चौखट पर सलमान मायरा को आवाज़ देता है और उसे कहता है कि मुझे अपने आप से आगे जाते हुए औरतें बिल्कुल पसंद नहीं, लिहाजा आप एक कदम पीछे चलें। ये सुनकर वो पीछे तो हो जाती है। जबकि इधर सलमान के वालिद ने भी किसी को सुकून का सांस नहीं लेना और वो मायरा के घर जाकर उनके घर वालों के साथ बदतमीजी करना शुरू कर देता है, जिस पर सारे लोग काफ़ी परेशान दिखाई दे रहे हैं। जबकि उधर मायरा की दादी अम्मा सलमान के वालिद का रवैया देखकर काफ़ी परेशान है तो उस पर मायरा की वालदा उसे कहती है कि मम्मी जान क्या हुआ है, जिस पर मायरा की दादी अम्मा उसे बोलती है कि मुझे तो डर लग रहा है कि कहीं इनकी रुखसती साल दो साल मजीद लेट ना हो। तो नाजरीन, आप लोगों के ख्याल में क्या मायरा और सलमान की शादी होकर मायरा सुकून से ज़िंदगी गुजार पाएगी या नहीं? अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा और अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी जाकर सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।